हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है EDUCATION BITE पर। हिंदी की आज की क्लास में हम वाक्य और वाक्यांश पढ़ेंगे। लास्ट क्लास में हमने शब्द और शब्द के भेद पढ़ लिए थे कि शब्द कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है, कैसे कैसे आपसे क्वेश्चन वहाँ से पूछा जा सकता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, वाक्य क्या होते हैं। तो वाक्य हम सभी जानते हैं कि हमने लास्ट क्लास में क्या बताया था मैंने कि जो शब्द हैं वो कैसे बनते हैं आपके वर्णों के मेल से, लेकिन कैसे सार्थक मेल होगा उनका, ठीक है। वर्णों के मेल, सार्थक मेल से बनते हैं आपके शब्द, और शब्दों के सार्थक मेल से या सार्थक समूह से आपका क्या बनता है, वाक्य बनता है, ठीक है। तो वही यहाँ पर लिखा हुआ है कि शब्दों का सार्थक समूह क्या कहलाता है, वाक्य कहलाता है। जैसे मैंने खाना खाया, एक अर्थ निकल रहा है ना कि मैंने क्या खा, मतलब मैंने खाना खाया है, ठीक है। अब इसको आगे पीछे कर दें, खाया खाना मैंने, क्या अर्थ निकलेगा, कुछ नहीं, ठीक है। तो वो मतलब एक, अ, अ, सार्थक अर्थ नहीं निकलेगा उसका, या फिर मीन तो निकलेगा लेकिन टेढ़ा मेढ़ा निकलेगा, घुमा फिरा के बात हो जाएगी वो, ठीक है। पक्षी, पक्षी आसमान में उड़ते हैं, ठीक है। तो ऐसे ये भी क्या है आपका वाक्य है। नेक्स्ट आते हैं उपवाक्य पर। ये आपको कहाँ मिलेगा मैं बता दूं, मिश्रित वाक्य आपने सुने होंगे, सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, मिश्रित वाक्य, तो वहाँ पर उपवाक्य का शब्द आता है। तो उपवाक्य होते क्या हैं, मतलब आधे अधूरे शब्द, ठीक है, जिनसे पूरा अर्थ नहीं निकलता है, ऐसी जगह पर बात छोड़ देते हैं कि जहाँ पर आपके अंदर क्या हो कि उसका उत्तर जानने की जिज्ञासा उत्पन्न हो। तो वही है शब्दों का ऐसा समूह जो अधूरा भाव दे तथा मन में जिज्ञासा छोड़ दे, उसी को क्या कहते हैं, उपवाक्य। जैसे मैंने देखा, अब मैंने क्या देखा, ठीक है, किसी को हम बता रहे हैं, बोल रहे हैं मैंने देखा, तो उसके मन में ये भाव आया ना कि तुमने क्या देखा, ठीक है। गीता कहने लगी, तो गीता क्या कहने लगी, यानी कि अब ये सेंटेंस पूरा नहीं है, इसमें कुछ और बात भी, यानी कि अधूरी बात कही गई है। तो ये आपके होंगे उपवाक्य, आपको मिश्रित वाक्य में देखने को मिलेंगे, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं वाक्य के अंग पर। तो ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर मैं डालना भूल गई हूँ, यहाँ पर आप लिख लेना इंपॉर्टेंट। तो वाक्य के आपके दो अंग होते हैं, एक होता है उद्देश्य और दूसरा होता है विधेय, ठीक है। जैसे आपने English में देखा होगा सब्जेक्ट और प्रेडिकेट, ठीक है, तो वही आपका यहाँ पर है उद्देश्य और विधेय, ठीक है। तो उद्देश्य क्या होता है, जो काम करता है, यानी कि कोई व्यक्ति होगा जो काम को कर रहा होगा, यानी कि आपका कर्ता, वो होगा उद्देश्य, ठीक है। अब कुछ ऐसे सेंटेंस भी होंगे जहाँ पर काम नहीं किया जा रहा होगा, जैसे आ, मोदी जी, मोदी जी भारत के प्रधानमंत्री हैं, ठीक है। तो यहाँ पर कोई काम तो नहीं हो रहा है ना, मतलब मोदी एक सीधी सी बात, मैं विद्यार्थी हूँ, ठीक है, तो यहाँ पर भी ये होंगे उद्देश्य और विधेय आपके, ठीक है। तो यहाँ पर जो कर्ता होगा वही आपका क्या होगा, उद्देश्य। यानी कि जब भी आपसे उद्देश्य शब्द बोला जाए कि वाक्य में उद्देश्य क्या है, तो आपके दिमाग में क्या आना चाहिए, कर्ता आना चाहिए, ठीक है।
तो जो काम करेगा वो क्या होगा? उद्देश्य, यानी कि कर्ता। और जो काम हो रहा होगा या जो काम किया जा रहा होगा वो क्या होगा आपका? क्रिया होगी, ठीक है, वही आपकी होती है विधेय, ठीक है। यानी कि उद्देश्य, या फिर अब अगर ऐसे है ऐसे कि मोदी जी भारत के प्रधानमंत्री हैं, तो इसमें क्या होगा कि जो मोदी जी के बारे में जो बात कही जा रही होगी, उद्देश्य के बारे में जो बात बताई जा रही होगी, वो आपका विधेय होगा, ठीक है। जैसे एक एग्जाम्पल दिया है, कुत्ता सोता है, तो कुत्ता क्या है? करता है ना, सो रहा है वो, तो कुत्ता हो जाएगा आपका उद्देश्य और सोना क्या हो जाएगा? विधेय हो जाएगा, ठीक है। जैसे आपको ऊपर वाक्य दिए थे, मैं खाना खाता हूँ, तो मैं क्या हो जाएगा यहाँ पर? उद्देश्य हो जाएगा, ठीक है, और क्रिया क्या थी? खाता, तो वो वहाँ पर विधेय हो जाएगी, ठीक है। अब हम आते हैं वाक्य के प्रकार पर। तो वाक्य को तीन प्रकार, मतलब तीन आधार पर विभाजित किया गया है। पहला है आपका अर्थ की दृष्टि से या अर्थ के आधार पर, फिर आपका प्रधानता के आधार पर, और तीसरा है आपका किसके? रचना के आधार पर, ठीक है। रचना, जैसे आपने शब्द पढ़े थे ना, रचना के आधार पर कौन-कौन से थे आपके? रूढ़ शब्द, यौगिक शब्द और योग रूढ़ शब्द, ठीक है। वैसे ही वाक्य मिलेंगे आपको। तो अर्थ के आधार पर आपका पहला है जो दिया है मैंने, अर्थ के आधार पर आपके जो वाक्य होते हैं वो मुख्यतः आठ प्रकार के होते हैं। फर्स्ट आता है विधिवाचक वाक्य या सकारात्मक वाक्य, यानी कि असर्टिव सेंटेंस आपने सुने होंगे ना, ये वही है यहाँ पर। यानी कि वाक्य में काम का करना या होना पाया जाए, कि वाक्य में कोई भी काम हो रहा है तो वो वाक्य कैसा होगा आपका? सकारात्मक वाक्य होगा। जैसे मैंने पुस्तक पढ़ी या उसने पुस्तक पढ़ी, मैं बाजार से फल लेकर आया, पिताजी बाजार से आए, ठीक है, या पिताजी बाजार गए हैं सामान लेने, तो ये सब क्या आपके वाक्य होंगे? ये सकारात्मक है ना, ये इसमें कोई काम हो रहा है, ठीक है, तो वो होंगे आपके सकारात्मक वाक्य। निषेध या नकारात्मक वाक्य, निषेधवाचक या नकारात्मक, तो नकारात्मक से निकलना है ना कि इसमें ना शब्द या नहीं या मतलब कार्य नहीं हो रहा होगा यहाँ पर, ठीक है। ऐसे वाक्य जिनमें कार्य का होना या करना नहीं पाया जाता है वो कहलाते हैं नकारात्मक या निषेधवाचक वाक्य। जैसे वह आज विद्यालय नहीं आएगा, नकारात्मक हुआ ना। मैंने खाना नहीं खाया, मैंने पुस्तक नहीं पढ़ी, ये क्या होंगे आपके? नकारात्मक होंगे, इसमें कार्य नहीं हो रहा है, ठीक है। फिर आते हैं प्रश्नवाचक वाक्य, थर्ड नंबर पे, ठीक है। यदि वाक्य में कोई प्रश्न पूछा जाए या प्रश्न किया जाए या फिर वाक्य में प्रश्नवाचक शब्द यूज़ हो रहे होंगे, ठीक है, लेकिन यहाँ पर अपवाद ये है कि मतलब प्रश्नवाचक शब्द यूज़ होने पे ये हो जाएगा कि आपका जब विस्मयादिबोधक सेंटेंस आता है कि वाह कितना सुंदर दृश्य है, तो कितना शब्द तो आपका प्रश्नवाचक है लेकिन विस्मयादिबोधक में भी आ गया। तो इसलिए ये याद रखना कि जब आपसे कोई प्रश्न पूछा जाए या वाक्य का सेंस कुछ ऐसा निकल रहा है कि वहाँ पर प्रश्न किया जा रहा है, तो वो आपका होगा प्रश्नवाचक वाक्य। जैसे दरवाजे पर कौन है, मम्मी क्यों बुला रही हैं, तुम वहाँ क्यों नहीं गए, ठीक है, तुम विद्यालय क्यों नहीं आए, तो ये जो वाक्य हो जाएंगे यानी कि क्वेश्चन पूछा जा रहा है, तुम्हारा नाम क्या है, ठीक है, तुम क्या करते हो, तो ये वाक्य क्या होंगे, प्रश्न पूछ रहा है ना इसमें, तो ये होंगे प्रश्नवाचक वाक्य। नेक्स्ट आते हैं विस्मयादि बोधक वाक्य, जिस जो भी मैं आपको बात बता रही थी ना कि इसमें क्यों नहीं बोल सकते, वो देखिए। विस्मयादि बोधक वाक्य क्या होते हैं कि ऐसे वाक्य जिसमें आपको शोक, घर, सॉरी, शोक, हर्ष, घृणा, क्रोध, आश्चर्य आदि के भाव मिलेंगे देखने को, वो आपके कहलाएंगे विस्मयादि बोधक। यानी कि यदि वाक्य में शोक, हर्ष, घृणा, क्रोध, आश्चर्य इन सब का बोध हो रहा होगा तो वो क्या होंगे, विस्मयादि बोधक वाक्य होंगे। जैसे वाह कितना सुंदर फूल है। अब यहाँ पर आप क्वेश्चन मार्क नहीं लगाओगे। इन वाक्यों में क्या होता है कि मतलब अर्थ आपसे उत्तर की अपेक्षा नहीं की जाती है। जैसे कोई बोल रहा है वाह कितना सुंदर पुष्प है या कितना सुंदर फूल है, तो वो आपसे ये नहीं पूछ रहा है कि हाँ कितना सुंदर है तो बताओ कि इतना है उतना है, ये नहीं आपको बताना है। मतलब वो ये बताना चाह रहा है कि वाह फूल बहुत अच्छा है, ठीक है। वो खुद ही उत्तर भी दे रहा है, खुद ही प्रश्न भी है उसका। यहाँ पर ये नहीं कि वो आपसे प्रश्न कर रहा हो, ठीक है। नेक्स्ट है वाह कितना अच्छा गीत गाया तुमने, मतलब वो तुमसे पूछ नहीं रहा है कि तुमने गीत कितना अच्छा गाया है, नहीं, तुमने गीत अच्छा गाया उसकी वो तारीफ़ कर रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो ये ऐसे वाक्य होते हैं मतलब जिसमें प्रश्न नहीं पूछा जाता, प्रश्नवाचक शब्द आपका मिल सकता है, ठीक है। आश्चर्य भी होगा, शोक भी होगा, तो इसमें आपको अरे हो ये सब वाक्य देखने को मिलेंगे। और साथ साथ सबसे बड़ी पहचान है कि इसमें आपको ये वाला जो है ना, ये विस्मयादिबोधक चिन्ह देखने को मिलता है। नेक्स्ट है आज्ञावाचक वाक्य, ठीक है। तो नाम से क्लियर हो रहा है कि आज्ञावाचक यानी कि इसमें आज्ञा दी जा रही होगी, तो वाक्य में आज्ञा या अनुमति देनी होती है तो वो वाक्य आपके कहलाते हैं आज्ञावाचक वाक्य। जैसे दरवाज़ा बंद कर दो, यहाँ पर ये भी बोल सकते हैं कि मोहन दरवाज़ा बंद कर दो, ठीक है, तुम पढ़ो, ठीक है। तो ऑर्डर दे रहे हैं ना एक तरीके से, आज्ञा दे रहे हैं, ठीक है। पानी ले आओ, तो आज्ञा दी जा रही है, ठीक है। अब आप बोल सकते हैं, अनुमति दी जा रही है आपको कि अब आप अपना पक्ष रख सकते हैं, आप अपनी बात बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएंगे आपके आज्ञावाचक वाक्य। नेक्स्ट आते हैं इच्छावाचक वाक्य पर, ठीक है। तो इच्छावाचक वाक्य क्या होता है कि वाक्य में वक्ता की इच्छा, आशा, श्राप आदि व्यक्त हो, यानी कि व्यक्ति अपनी इच्छा प्रकट कर रहा हो तो वो इच्छावाचक वाक्य होगा। जैसे आपकी यात्रा मंगलमय हो, जब कोई यात्रा पे जाता है तो बोलते हैं ना आपकी यात्रा मंगलमय हो, ठीक है। तुम विजयी हो, विजयी भव बोला जाता है ना, इच्छा होती है, ठीक है, वहाँ पर उम्मीद कर रहे होते हैं, आशा होती है, ठीक है। मैं शिक्षक बनना चाहता हूँ, ठीक है। अब जो मैं आपकी गर्ल्स होंगी या लड़कियाँ होंगी वो क्या बोलेंगी, वो मत, ये मत बोल देना मैं शिक्षक बनना चाहती हूँ। वहाँ पर आप क्या करेंगे, शिक्षक का भी आपको बन, बनाना पड़ेगा स्त्रीलिंग, यानी कि मैं शिक्षिका बनना चाहती हूँ, ठीक है।
तो इसीलिए मैंने लिखा है कि आप सब शिक्षक बनने की तैयारी कर रहे हैं। नेक्स्ट आते हैं संदेहवाचक वाक्य, यानी कि जिस वाक्य में कार्य के होने या ना होने का संदेह हो रहा होगा, यानी कि कार्य हुआ है या नहीं हुआ है, उलझन होगी वहाँ पर। जैसे शायद मुझे कल दिल्ली जाना हो, मतलब पता नहीं कि वो जा भी सकता है नहीं भी जा सकता है, संदेह है, ठीक है। आज भार, भारी बारिश हो सकती है, तो इसमें शक्ति वाले शब्द आपको देखने को मिल सकते हैं। और फिर ऐसा होता है कि आप जब सेंटेंस पढ़ोगे तो आपको अपने आप ही उसका पता चलने लगेगा कि इसका भाव कैसा है, ठीक है। अब बारिश हो सकती है तो भैया हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती है ना, तो ये क्या है, संदेह हो गया यहाँ पर। नेक्स्ट आते हैं संकेतवाचक वाक्य पर, यानी कि जिसमें क्या हो रहा होगा, संकेत दिया जा रहा होगा। अब ये कैसे स्पष्ट होगा, यानी कि वाक्य में एक क्रिया का होना या ना होना दूसरी क्रिया के होने ना होने पर निर्भर करे, यानी कि एक क्रिया जो है वो दूसरी क्रिया पर डिपेंड होगी, मतलब पहली वाली क्रिया अगर कंप्लीट होगी या नहीं होगी तभी दूसरी वाली क्रिया पे फ़र्क पड़ेगा कि वो हो सकती है या नहीं हो सकती। जैसे तुम मेहनत करोगे तभी सफल होगे, यदि तुम मेहनत करोगे तो अवश्य सफल होगे, ठीक है। तो यानी कि तुम मेहनत करोगे ना, यानी कि मेहनत करोगे तभी तो सफल हो पाओगे, तो एक क्रिया का होना या ना होना दूसरे पर निर्भर है, ठीक है। नेक्स्ट है, यदि वह आएगा तो मैं आऊँगा, यानी कि तुम वह अगर आएगा तभी मैं आऊँगा, ठीक है। तो यहाँ पर भी क्या हो गया कि एक क्रिया जो है आपकी वो दूसरे पर आश्रित हो गई, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम प्रधानता की दृष्टि से या प्रधानता के आधार पर वाक्य के भेद। तो ये तीन प्रकार के होते हैं, आपने पढ़े होंगे, कर्तृवाच्य, कर्मवाच्य और भाववाच्य, ठीक है। यानी कि इन सब में क्या होता है, आपने पढ़ी होंगी इनकी डेफिनेशन की, इसमें किसी में कर्ता की प्रधानता होती, किसी में कर्म की, किसी में भाव की। तो देखिए कर्तृवाच्य में क्या है, कर्ता प्रधान होगा, कर्मवाच्य में क्या है, कर्म प्रधान होगा, और भाववाच्य में क्या है, भाव प्रधान होगा, यानी कि वहाँ पर क्रिया प्रधान होगी, ठीक है। देखिए कैसे पहचानेंगे, कर्तृवाच्य क्या है, जिस वाक्य में कर्ता प्रधान हो, इसमें आपकी अकर्मक और सकर्मक दोनों क्रियाएं आती हैं, ठीक है। जैसे राम पुस्तक पढ़ता है, तो यहाँ पे प्रधान कौन है, कर्ता है राम। ये चीज़ और ध्यान रखना है, यहाँ पर क्या है, कर्ता के साथ में आपको, कर्ता के साथ में आपको ने कारक चिन्ह मिल सकता है। आपने ये कारक चिन्ह पढ़े थे लास्ट क्लास में, कर्ता ने, कर्म को, करण से, संप्रदान के लिए, अपादान से अलग, ये सब पढ़े हैं ना। तो यहाँ पर कर्ता के साथ आपको ने कारक चिन्ह मिलेगा या फिर शून्य, या फिर कोई कारक चिन्ह नहीं मिलेगा, ठीक है, या कोई भी कारक चिन्ह नहीं मिलेगा या फिर ने कारक चिन्ह मिलेगा, ठीक है, कोई भी कारक नहीं। जैसे तुम कलकत्ता जाओगे, ठीक है, तो ने भी मिल सकता है और नहीं भी मिल सकता है, ठीक है। तो ये याद रखना है, इसमें कर्ता प्रधान है, मतलब कर्ता पे फोकस किया जा रहा है। नेक्स्ट है कर्मवाच्य। तो इसमें क्या होता है कि कर्म प्रधान होता है, कर्ता का स्थान गौण होता है, गौण का मतलब इतना महत्व नहीं दिया जाता है कर्ता को, ठीक है, या फिर कर्ता होगा ही नहीं इन सेंटेंस में, ये भी हो सकता है, ठीक है। जैसे राम के द्वारा पुस्तक पढ़ी जा रही है, अब देखो कर्म को कैसे पहचानते हैं, क्या का प्रश्न करेंगे हमें कर्म पता चल जाएगा। क्या पढ़ी जाती है? पुस्तक, ठीक है। यहाँ पर फोकस पुस्तक पे हो रहा है, राम पे इतना ध्यान नहीं जा रहा कि पुस्तक कौन पढ़ रहा है, नहीं, पुस्तक क्या मतलब क्या पढ़ी जाती है, तो वो क्या है, पुस्तक पढ़ी जाती है, कर्म पे फोकस है। मुझको खाना दिया जाए, दिया गया, क्या दिया गया, खाना दिया गया ना, मुझको पे इतना फोकस नहीं हो। फिर आप ऐसे भी जान सकते हो, को शब्द आया ना तो को आपको कब कब मिलता है, जब वो चीज़ कर्म होगी। सॉरी, यहाँ पर जो कर्म है आपका वो मुझको ही है, मैं गलत बोल गई यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर जो कर्म है मुझको खाना दिया गया, इसमें को मिल गया ना आपको, तो यहाँ से आप पहचान लेंगे कि कर्ता ने कर्म को, तो को कारक चिन्ह क्या होता है, कर्म का होता है। और इसमें मुझको खाना दिया जा रहा है ना कि खाना जिसको दिया जा रहा है वो तो उपस्थित है, खाना किसने दिया, क्या पता चल रहा है सेंटेंस में कि खाना उसको कोई और ही तो देके गया होगा ना, यानी कि कर्ता यहाँ पर है ही नहीं सेंटेंस में, ठीक है। तो यहाँ पर जो मुझको शब्द है ये कर्म है, ठीक है। मुझको जो शब्द है वो क्या है यहाँ पर, कर्म है। पतंग उड़ रही है, क्या उड़ रही है, यानी कि पतंग उड़ाने वाला व्यक्ति यहाँ पर मौजूद नहीं है, कर्म मौजूद है, क्या है कर्म, पतंग है, ठीक है। ऐसी भाववाच्य में आएंगे जिस वाक्य में कर्ता व कर्म प्रधान ना होकर क्या प्रधान हो, आपकी क्रिया प्रधान हो, ठीक है। कर्म या कर्ता प्रधान नहीं होगा। ऐसे आपने बहुत सुने होंगे, मुझसे चला नहीं जाता, उससे पढ़ा नहीं जाता, ठीक है, मुझसे लिखा नहीं जाता, तो वही है, मुझसे चला नहीं जाता, सीता से देखा नहीं गया, मोहन से पढ़ा नहीं जाता, ठीक है। तो इसमें आपको देखिए मिल रहा है ना, से कारक चिन्ह मिल रहा है कर्ता के साथ में, ठीक है। और कर्म वाले में आपको कारक चिन्ह मिलेगा के द्वारा या फिर को, ठीक है, के द्वारा या फिर को, इस चीज़ को ध्यान रखना। जैसे राम के द्वारा पुस्तक पढ़ी गई, सीता के द्वारा भोजन बनाया गया, मेरे द्वारा गीत गाया गया, ठीक है। तो ये जो सेंटेंस है आपके कर्मवाच्य के हैं, मुझसे नहीं चला गया, मुझसे लिखा नहीं जाता, मुझसे पढ़ा नहीं जाता, ठीक है, मुझसे गाया नहीं जाता, ये सब जो आपके हो जाएंगे, तुमसे रोया नहीं जाता, ये क्या हो जाएंगे, भाववाच्य हो जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं रचना के आधार पर वाक्य के प्रकार, और ये आपका सबसे इम्पॉर्टेंट है क्वेश्चन, अगर आपका बनेगा तो यहाँ से बनेगा, ठीक है। तीन प्रकार के होते हैं, सरल वाक्य, मिश्र वाक्य और संयुक्त वाक्य, ठीक है। सरल वाक्य क्या होते हैं, जिनमें एक उद्देश्य व एक विधेय हो, ठीक है। ऐसा भी हो सकता है कि इसमें अनेक उद्देश्य और एक विधेय हो सकता है, या फिर अनेक उद्देश्य और अनेक विधेय होंगे लेकिन साथ-साथ काम करेंगे वो। जैसे समझिए, बच्चा खेलता है, एक उद्देश्य है ना, बच्चा खेलता है, एक विधेय हो गया, ठीक है। सीता और गीता दो उद्देश्य हो गए ना, सीता भी है और गीता भी है, ठीक है। विद्यालय जाती है, विधेय एक है, जाना विद्यालय क्या है, एक ही तो है ना, तो विधेय एक है, ठीक है। राम सीता गीता और मोहन सभी साथ साथ लिखते, पढ़ते और खाते पीते हैं। तो यहाँ पर देखिए, राम, गीता, सीता, मोहन कई सारे उद्देश्य हो गए ना, और क्या कर रहे हैं? साथ साथ सब एक साथ मिलकर खाते पीते हैं, पढ़ते लिखते हैं, यानी कि सब कुछ काम उनका एक साथ हो रहा है। तो ये भी आपका क्या हो जाएगा? सरल वाक्य हो जाएगा। ठीक है, अगर आपसे पूछा जाएगा तो वो इसी तरीके से पूछा जाएगा, कैसे पहचानेंगे आप? जिसमें उद्देश्य एक मिल जाए और विधेय एक मिल जाए, या फिर कई सारे उद्देश्य मिले लेकिन विधेय एक मिले। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं संयुक्त वाक्य पर। ठीक है, तो ये क्या होंगे? इसमें दो सरल वाक्य या साधारण वाक्य जो भी आपने पढ़े थे, बच्चा खेलता है, बच्चा सोता है, मान लो दो वाक्य हो गए ना, ये किससे जुड़े होंगे? समुच्चय बोधक शब्द से जुड़े होंगे, तो वो आपका संयुक्त बन जाएगा। जैसे बच्चा खेलता है और बच्चा सोता है, ठीक है, तो ये आपका क्या हो जाएगा? संयुक्त वाक्य हो जाएगा। तो इसमें ट्रिक लिखी हुई है और, एवं, तथा। देखो और, एवं, तथा तीनों का एक ही मीनिंग निकलता है, तो आप इसको याद कर सकते हैं सिर्फ और से। ठीक है, और शब्द मिल जाए, लेकिन, किंतु, परंतु शब्द मिल जाए, अथवा या मिल जाए, ठीक है, अथवा भी मिल सकता है और या भी मिल सकता है, इसलिए, नहीं तो, फिर तो, ये शब्द अगर आपको मिल जाते ना सेंटेंस में तो आंख बंद करके लगा देना क्या है, संयुक्त वाक्य। जैसे देखिए, सीता वहाँ जाएगी लेकिन तुमसे नहीं मिलेगी, तो यहाँ पे तुमसे कर लेना, तुमने नहीं, ठीक है, सीता वहाँ जाएगी लेकिन तुमसे नहीं मिलेगी। मैं नोट्स बनाऊंगा लेकिन तुम्हें नहीं दूंगा, ठीक है, तो ये क्या हो गया, लेकिन शब्द मिल गया ना, तो ये आपका क्या हो जाएगा, संयुक्त। राम धनी है परंतु सुखी नहीं है, है कि नहीं, राम धनी है परंतु सुखी नहीं, परंतु शब्द मिल गया तो ये क्या हो जाएगा, संयुक्त वाक्य। मैं वहाँ पहुँचा और तुम, और लग गया ना, और अथवा बताया था, ये सब क्या होंगे, संयुक्त वाले में होंगे। ठीक है, ऐसे ही नेक्स्ट आते हैं मिश्र वाक्य पे। इसमें क्या होगा, जिसमें एक वाक्य दूसरे वाक्य पर क्या हो, आश्रित हो, अर्थात एक साधारण वाक्य हो और एक उपवाक्य हो। ठीक है, उपवाक्य आप समझ गए, यानी कि जो आधा भाव देगा, यानी कि अगर आप अलग अलग कर दो तो मतलब उसका क्या है कि उपवाक्य पूरा मीनिंग नहीं देगा, यानी कि उसके बाद कुछ ना कुछ बात आपकी पूरी अधूरी पड़ी होगी। ठीक है, जैसे मैंने कहा, वहाँ पर बताया था ना, मैंने कहा, अब क्या कहा वो तो बात पता नहीं है ना, तो वो आपका मैंने कहा जो वाक्य है ना वो है उपवाक्य। ठीक है, अब इसमें आपको क्या क्या मिलेंगे शब्द की, जो, जो कि, जितना, उतना, जैसा, वैसा, जहाँ तहाँ, जब तब, यद्यपि मिल सकता है। ठीक है, जिधर उधर, ये शब्द भी आपको मिल सकते हैं, तो वो आपके कैसे वाक्य हो जाएंगे, मिश्र वाक्य हो जाएंगे। ठीक है, मिश्र वाक्य एग्जाम्पल देख लीजिए, मैं जानता हूँ कि कल तुम आओगे, की शब्द मिल गया ना, मैंने कहा था कि तुम पढ़ोगे, तो की शब्द मिला ना, ये क्या होगा आपका, मिश्र वाक्य होगा। जैसे ही मैं निकला वैसे ही बारिश होने लगी या वर्षा होने लगी, क्या है, मिश्र। नेक्स्ट है आपका वाक्यांश के लिए एक शब्द, यानी कि आपका इसमें क्या है कि एक पूरा छोटा सा वाक्यांश, देखो पूरा वाक्य नहीं होगा, वाक्यांश होगा, यानी कि वाक्य का छोटा सा एक अंश होगा। ठीक है, उसके लिए कोई एक शब्द हमें यूज़ करना होगा। ठीक है, आपके एग्जाम सिलेबस में ये दिया गया और एग्जाम में इससे क्वेश्चन पूछे भी जाते हैं, तो देख लेते हैं। फर्स्ट है आपका जो कानून के अनुकूल ना हो, ठीक है। देखिए मैं इसमें कुछ इंपॉर्टेंट ही मैंने लिखे हैं, सारे नहीं लिखे हैं। मैं आपको जब सिलेबस हो जाएगा तो उसके बाद आपको इंपॉर्टेंट पर्यायवाची, विलोम शब्द, तत्सम तद्भव और वाक्यांश के लिए एक शब्द करवा दूंगी, ठीक है। उससे पहले आपको जहाँ भी अगर आपके पास कोई बुक है या फिर गूगल पे आप सर्च करके कहीं से भी जहाँ से भी आपको मिल रहे हो, थोड़े थोड़े पर्यायवाची विलोम शब्द याद करते रहिए, ठीक है। तो फर्स्ट है जो कानून के अनुकूल ना हो, यानी कि कानून ने जिस चीज़ को मान्यता ना दी गई हो, वैधता ना दी गई हो, वो क्या होगा? वो होगा आपका अवैध, ठीक है। जीने की इच्छा तो होती है जिजीविषा, ठीक है। एक स्थान पर टिक कर न रहने वाला यायावर बोलते हैं उसको, जो पहले कभी ना हुआ हो, अभूतपूर्व, ठीक है। बहुत कम बोलने वाला मितभाषी, अगर यहीं पर मैं पूछ लूँ बहुत कम खर्च करने वाला तो वो क्या हो जाएगा? मितव्ययी, ठीक है। मतलब मित शब्द लगने से क्या हो जाएगा? बहुत कम, ठीक है। मितव्ययी मतलब यहाँ पर लिख देती हूँ ऊपर, मित लगा देना और व्ययी लगा देना, तो क्या बन जाएगा? बहुत कम खर्च करने वाला होगा मितव्ययी, ठीक है। मोक्ष की इच्छा जिसकी होगी वो हो जाएगा मुमुक्षु, ठीक है। भला चाहने वाला हितैषी, मतलब किसी का हित चाहने वाला क्या होता है? हितैषी होता है। किए गए उपकार को मानने वाला होता है कृतज्ञ। और कंफ्यूज बहुत होते हैं इसमें कि किए गए उपकार को भूलने वाला वो आपका हो जाएगा कृतज्ञ। ऐसे भी याद रखना कि किए गए उपकार को न मानने वाला, ना शब्द आ गया ना कि नहीं मानेगा, तो वही आपका क्या होगा? कृतज्ञ, क्योंकि कृतज्ञ में भी क्या आ रहा है आपका? ना आ रहा है, ठीक है। जो आकाश में चलता है, ठीक है, यानी कि जो आकाश में विचरण करते हैं वो नभचर होते हैं। अब मान लो ऑप्शन में नभचर नहीं दिया गया है और वो ऑप्शन में नभचर देगा भी नहीं, ठीक है, वो आपको खेचर देगा, ठीक है। अब जो एग्ज़ाम होते हैं तो उन सब में ना सिंपल चीज़ नहीं पूछी जाती है कि पता है ये सबको आती होगी, तो ऐसी चीज़ पूछेंगे जो सबको ना आती हो, ठीक है। नेक्स्ट आते कंजूसी से धन खर्च करने वाला। कम खर्च करने वाला तो मितव्ययी था, लेकिन जो कंजूसी से धन खर्च कर रहा हो वो कौन होगा? वो होगा कृपण, ठीक है। सत्य बोलने वाला ये आया हुआ है सदाचारी, बहुत अधिक बोलने वाला, ठीक है, वो होता है वाचाल। और वाचाल का अपोजिट क्या होता है? मैंने लास्ट क्लास में बताया था ये, आप इसको कमेंट सेक्शन में टाइप करोगे वाचाल का अपोजिट, ठीक है। जो इंद्रियों द्वारा न किया जा सके वो होता है अगोचर या फिर अतीन्द्रिय, ठीक है। पर्वत के नीचे की जो समतल भूमि होती है उसके पास की, उसको बोलते हैं उपत्यका। ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा भी गया एक आध एग्जाम में। और उच्च कुल में पैदा होने वाला कुलीन होता है। अब देखो कुलीन शब्द देख के हमें ऐसा लगता है अच्छा नहीं होगा कुछ, ठीक है, कुछ निगेटिव होगा या कुछ बुरा अर्थ इसका निकल रहा होगा, लेकिन नहीं, जो उच्च कुल वाला है ना वो आपका कुलीन है, यानी कि उच्च कुल में जो उत्पन्न हुआ होगा उसको बोलते हैं कुलीन, ठीक है।
आज की क्लास में बस इतना ही। आपको वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे। समास वगैरह आपका जो भी दिया गया है, विराम चिन्ह, ठीक है, सब आपका सिलेबस की आपको टेंशन नहीं लेनी है, वो हमारी भी टेंशन है कि हम उसको टाइम से करवा दें, ठीक है। बस जितना हो गया है उसको याद करते हुए चलिए, ठीक है, क्योंकि जब भी एग्ज़ाम हो आपको तो फिर इतना सारा जितना हो जाएगा सिलेबस फिर याद करने में परेशानी होगी, तो जितना हो गया है उसको रिवाइज़ करते हुए चलिए, ठीक है। Thanks for watching and please like share and subscribe my channel. Bye bye, take care.